Hello friends, welcome back to my channel Amita ki kitchen से। मूंग की दाल का चीला आपने कई बार खाया होगा, पर आज मैं बनाने जा रही हूँ उड़द दाल का चीला, जिसका टेस्ट बिल्कुल उड़द दाल के डोसे की तरह आता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं उड़द दाल का चीला। उड़द दाल चीला बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ 150 ग्राम्स उड़द दाल, जो वाइट वाली धुली हुई दाल जो मार्केट में आती है वो मैंने ली है। इसको 2 घंटा पहले भिगो लिया था, अच्छे से वॉश करके इसका पानी निकाल कर इस तरह मैंने बर्तन में रख दिया है। इसके बाद में मैं ले रही हूँ ग्रेटेड पनीर 250 ग्राम्स। आप चाहे तो स्टफिंग मटर और आलू की भी कर सकते हैं। इसके बाद में मैं ले रही हूँ 2 tablespoon cooking oil, 3 tablespoon हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया लेंगे। 50 ग्राम्स मैंने यहाँ पर उबली हुई मटर ली है, आप चाहे तो थोड़ी ज़्यादा मटर भी ले सकते हैं। इसके बाद में हाफ टी स्पून गरम मसाला, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर और यहाँ पर मैंने 1.5 टेबल स्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट लिया है। 1 हरी मिर्च ली है मैंने बारीक कटी हुई, एक स्मॉल साइज का मैंने यहाँ पर प्याज लिया है बारीक कटा हुआ। नमक लेंगे स्वाद के अनुसार और यहाँ पर मैं ले रही हूँ जीरा हाफ टी स्पून और यहाँ पर मैंने लिया है हाफ टी स्पून अमचूर पाउडर और हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर। तो चलिए सबसे पहले हम इस दाल को ब्लेंड कर लेंगे। दाल को ब्लेंड करने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ मिक्सी के जार और दाल को हम जार के अंदर इस तरह से डाल देंगे। दाल के अंदर हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और बाद में मैं आपको पानी बता दूंगी कि मैंने कितना यूज़ किया है। अब ढक्कन बंद करेंगे, इसको थोड़ा सा हम ब्लेंड करेंगे। तो ये देखिए, आप जैसा कि देख पा रहे होंगे मिक्सचर अभी थोड़ा सा ड्राई है, तो थोड़ा पानी हम और डालेंगे, मिक्स करेंगे और ध्यान रहे पानी हमें थोड़ा कर कर ही डालना है। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी और डाला है, हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको दोबारा से हम ब्लेंड करेंगे। तो ये देखिए, दाल को मैंने दोबारा से ब्लेंड किया है और अब फाइन पेस्ट बनकर बिल्कुल तैयार है। बस थोड़ा सा हमें थिक लग रहा है, वो हम बाद में एडजस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं थोड़ा पानी और ले रही हूँ, मिक्सी के जार के अंदर मैंने इस तरह से डाल लिया है और ये पानी अब हम डालेंगे इस मिक्सचर के अंदर और अच्छे से हमें मिक्स करना है पानी को। तो ये देखिए, अब बैटर की कंसिस्टेंसी बिल्कुल बढ़िया है और यहाँ पर मैंने यूज़ किया है 1 कप पानी, पूरा 1 कप पानी हमारा यूज़ हो गया है। अब हम इसको 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे।
10 मिनट के बाद में अब हम बैटर के अंदर डालेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट। और यहाँ पर मैंने 1.5 टेबल स्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट लिया था, उसमें से मैं हाफ टेबल स्पून यहाँ पर पेस्ट डाल देती हूँ। उसके बाद में हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए कंसिस्टेंसी हमारे बैटर की इस तरह की हो जानी चाहिए। तो चलिए हमारा बैटर तैयार है। अब हम स्टफिंग की तैयारी कर लेंगे। तो पैन ले लेंगे, हाई फ्लेम कर देंगे। अभी इसमें डालेंगे 2 टेबल स्पून ऑयल। ऑयल के गर्म हो जाने के बाद में अब हम डालेंगे जीरा। उसके बाद में डालेंगे यहाँ पर जिंजर गार्लिक का पेस्ट और अच्छे से 1-2 सेकंड के लिए सोटे कर लेंगे। इसके बाद में हम डालेंगे यहाँ पर कटे हुए प्याज, हरी मिर्च भी डाल देंगे और सोटे कर लेंगे जब तक कि प्याज थोड़े से ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। तो ये देखिए यहाँ पर प्याज ट्रांसपेरेंट हो चुके हैं। अब हम यहाँ पर उबली हुई मटर डाल देंगे, सारे मसाले डाल देंगे, नमक को छोड़कर हरा धनिया डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले को सोटे करने के बाद में अब हम इसके अंदर डालेंगे ग्रेटेड पनीर, जो हमने कद्दूकस करके पनीर रखा था। और ये मसाले मैंने बिल्कुल लो फ्लेम पर सोटे किए हैं। नमक भी ऐड कर देंगे और अच्छे से हमें पनीर को मसालों के अंदर मिक्स करना है, सोटे नहीं करना है। उसके बाद में हम गैस ऑफ कर देंगे और उड़द दाल चीला बनाने की तैयारी करेंगे। चीला बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ non stick pan, high flame रखा है। हम यहाँ पर ऑयलिंग कर देंगे एक ब्रश की हेल्प से। अब इसके बाद में हम एक गीला टिश्यू लेंगे और ये जो हमने ऑयल लगाया है इसको हम पोंछ देंगे। इससे थोड़ा सा जो नॉन स्टिक पैन है वो थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा और जब हम बैटर को फैलाएंगे तो आसानी से बैटर फैल जाएगा। तो अब यहाँ पर मैं आधा चमचे के करीब बैटर ले रही हूँ और इसको इस तरह से गोल गोल हम फैला लेंगे। अब चीले के ऊपर चारों तरफ ऑयल लगा देंगे, ये देखिए इस तरीके से। और ये चीला मैं थोड़ा सा क्रिस्पी बनाऊंगी तो इसको मैं थोड़ा सा ज़्यादा सेकूंगी। तो ये देखिए आप देख पा रहे होंगे चीला अपने आप ही उतरना शुरू हो गया है। अब इसके ऊपर हम इस तरह से ऑयल लगा देंगे और ब्रश से इस तरह से फैला देंगे। तो अब हम इसको दबा दबा कर इस तरह से सेक लेंगे मीडियम फ्लेम पर। अब हम चीले को पलट लेंगे और स्टफिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैं 2 से 3 चम्मच के करीब स्टफिंग ले रही हूँ और आप स्टफिंग में आलू, मटर या फिर जो वेजिटेबल्स है आपके फेवरेट जो भी वेजिटेबल्स है वो डालकर आप स्टफिंग तैयार कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने स्टफिंग कर दी है और इस तरह से हम दोनों तरफ से इस तरह से मोड़ देंगे और ये हमारा क्रिस्पी चीला बनकर तैयार है। तो चलिए अब हम दूसरा चीला बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सेम प्रोसेस करेंगे, गीले टिश्यू से हम इस तरह से पोंछ लेंगे। ऑयल पहले से ही लगा हुआ था तो इसलिए हमने दोबारा ऑयल नहीं लगाया है। और गीले टिश्यू से पोंछने के बाद में अब हम इस तरह से आधे चमचे के करीब हम दोबारा से बैटर लेंगे और इस तरह से गोल गोल फैला देंगे। और इसको मैं थोड़ा सा सॉफ्ट चीला बनाऊंगी तो थोड़ा इसको मैं कम सेकूंगी। तो इस तरह से चारों तरफ हम ऑयल लगा देंगे, मीडियम फ्लेम कर देंगे। तो ये देखिए चीला अपने आप उतरना स्टार्ट हो गया है। ऊपर भी ऑयल लगा देंगे, एक ब्रश की हेल्प से पलट लेंगे और हमें इसको ज़्यादा नहीं सेकना है, बस थोड़ा सा सेकना है। तो इस तरह से दबाते हुए हम इसको सेक लेंगे। अब हम चीले को पलट लेंगे और स्टफिंग करने से पहले यहाँ पर हम हरा धनिया इस तरह से स्प्रिंकल कर देंगे। स्टफिंग करेंगे और इस तरह से दोनों तरफ से हम मोड़ देंगे और ये हमारा सॉफ्ट वाला भी चीला बनकर तैयार है। तो यहाँ पर मैंने चीले को सर्विंग प्लेट पे निकाल लिया है और हरी चटनी और लाल चटनी के साथ सर्व किया है। और आपका जब भी कभी उड़द दाल के डोसे खाने का मन करे आप इसको बना सकते हैं। इसको फर्मेंट करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है और सेम डोसे जैसा टेस्ट आता है। तो ये हमारा क्रिस्पी वाला और ये हमारा सॉफ्ट वाला चीला बनकर तैयार है। अगर आपको आज की मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो please subscribe to my channel, comment, like and share. Thank you and bye bye.